नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं pious ayurveda पे आपका स्वागत करती हूँ। ऑल्दो मेरा जो फील्ड है वो डॉक्टर होना और मेडिसिन्स के साथ ट्रीट करना है, तो जब आप पढ़ते हो, आप जब स्टडी कर दे करते हो तो आपको मतलब बहुत सारी नॉलेज साइड में मुझे लगता है कॉम्प्लीमेंट्री मिल जाती है, क्योंकि हम लोग स्टडी एक चीज़ करते हैं और साथ-साथ आपको बहुत सारी चीज़ें कॉम्प्लीमेंट्री मिल जाती हैं जो आपके लिए बहुत यूज़फुल हो जाती हैं। अभी जैसे मैं मैं अगर वास्तु की बात करती हूँ, मैं एस्ट्रोलॉजी की बात करती हूँ, तो इतना कुछ मुझे उसमें साइड में गेन करने को मिला कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। तो वहीं से एक वर्ड जो हम लोग एस्ट्रोलॉजी की बात करते हैं या वास्तु की बात करते हैं, तो वहाँ पे एक जो कलर हमारा जो सेफ्रन कलर है, केसरी रंग है, जो मैं बोलूँगी कि हिंदुइज्म का प्रतीक है या सनातन का प्रतीक है, और इवन सिखिज्म में भी जो मेरा एक आर्टिकल मैंने सबसे पहले लिखा था कि सिख्स में जो सिरोपा है, सिरो सिरोपाओ बोलते हैं उसको पूरा कम्प्लीटली, वो केसरी क्यों होता है, तो उस पर मैंने पूरा एक रिसर्च आर्टिकल मैंने एक लिखा हुआ है, वो मैं शेयर भी करूंगी, आप उसको पढ़ना, क्योंकि वो मैंने सिखिज्म के संदर्भ में लिखा था। और उसके बाद अभी जैसे मैंने अभी हमें पता है कि मिस्टर ध्रुव राठी ने कितनी सारी वीडियोस हमारे सनातन धर्म को अटैक करने के लिए डाली हैं। तो धर्म धर्म होता है, अगर वो ये सोचते हैं कि he belongs to a Hindu you know religion, तो कोई भी अपने रिलीजन को डाउनग्रेड नहीं करता है, वो चाहे जितना मर्जी एंटी हो, उसको चाहे जितनी मर्जी वहां से नुकसान मिला हो, कोई भी इंसान अपने धर्म को कभी बुरा नहीं बोलता। अगर वो बुरा बोलता है it means के उसमें कहीं ना कहीं कमी है, या समझ में है या कहीं और कमी है। अभी मुझे उनका एक मतलब आ, मैंने सुना है कि बहुत लिटरेट पर्सन है, पढ़े लिखे हैं, पर वो जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं वो बहुत बेकार लैंग्वेज, because मैंने जो एक मेरे सामने आया था, उनका शॉर्ट सामने आया था कि ये जो छपरी आ, हाँ यही वर्ड उसने यूज़ किया था कि वो अपना केसरी रंग के ये जो अपने वो कलर भगवा कलर लेके आ जाएंगे। तो भगवा कलर और केसरी कलर एक कलर है, आप उसको जो मर्जी रंग कलर नाम दे दीजिए। तो कोई इंसान अपने धर्म के लिए इतना एंटी नहीं हो सकता। इसका मतलब है कि उसका माइंड इतना पल्यूट किया हुआ है या उसको इतना नुकसान हुआ है कि वो अपने धर्म पे अटैक करने पे आ जाता है। तो यहाँ पे मेरा जो मेन मकसद है, मैं अब मेरा, क्योंकि मैं वही बता रही हूँ कि रिसर्च में मुझे बहुत चीज़ें कंप्लीमेंट्री मिली हैं जो मैं बहुत बांटना चाहती हूँ और मैं मेरी कोशिश रहती है कि मैं बार बार उस पर कहीं ना कहीं उसको उसको एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ पे केसरी रंग की अगर बात आती है, भगवा कलर की अगर बात करते हैं, तो ये जो रंग है इतना रिच है। ये रंग हम लोग यहाँ पे अगर साइंस में जाते हैं तो आप देखेंगे जब सूरज चढ़ने की दिशा में आता है तो नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन में जब वो आता है तो उसका कलर यही कलर होता है, गेरुआ कलर, केसरी कलर होता है जब वो पूरा चढ़ता है और उसके बाद उसका कलर आप देखोगे चेंज होता जाता है। उसके बाद सेम कलर उसका शाम को भी होता है। तो इतना मीनिंगफुल सा कलर चूज किया है कि मैं मतलब कोई भी चीज़ जो राइज करेगी वो नीचे भी जाएगी। राइज करने का है वो मतलब आप ब्यूटीफुली राइज करते हो, विजडम के साथ राइज करते हो आप, आप हर चीज़ को उसके साथ क्या कहते हैं पेट्रियोटिज्म के साथ लेते हो। और ये कलर रिप्रेजेंट करता है नॉर्थ ईस्ट को। नॉर्थ ईस्ट की बात करते हैं, जैसे मैं बोल रही हूँ कि वास्तु में भी आता है, एस्ट्रोलॉजी में भी आता है, तो जिस इंसान का ये सूर्य को रिप्रेजेंट करता है और as well as crown chakra, हमारा ये नॉर्थ ईस्ट जो है that represent मेरा क्राउन चक्रा जो रिप्रेजेंट करता है, और मैं इस इसका जो कलर आ जाता है वो वही केसरी कलर आ जाता है। जिस भी इंसान का गुरु, गुरु is the blessings, गुरु आपको ब्लेस करता है सबसे अच्छी चीज के साथ, तो हमारे गुरुओं ने हमें ब्लेस किया है सबसे अच्छी चीज के साथ कि जितना आप इस कलर, ये कलर आपको एक, और विद COTTON, क्योंकि COTTON मोस्टली यूज होता है, तो COTTON की फ्रीक्वेंसी मैंने पहले भी बताया था, COTTON की फ्रीक्वेंसी वो है जो मेरी मेरी ऑरा की फ्रीक्वेंसी होती है, मेनली it yells, ये बहुत अच्छे तरीके से मर्ज होता है। सिंथेटिक मटेरियल्स मेरी बॉडी में इतने अच्छे से मिक्स नहीं होता है, तो ये कलर मुझे जो है वाइब्रेट करता है उन्हीं कलर्स के साथ, और मेरी सोच ऐसे ही प्योर रहती है। तो जितना जो लोग इस कलर के साथ अपने आप को एडजस्ट करते हैं वो उतने ही उनके थॉट्स और सारी चीजें प्योर होती जाती हैं। हम लोग बोलते हैं कि जिसका गुरु वीक है या कुछ भी उसको ब्लेसिंग्स नहीं है तो आप जी माथे पे केसर का तिलक लगाओ, तो केसर का तिलक और इसमें बहुत ज्यादा फर्क नहीं है। वो केसर का तिलक अगर हम लोग नहीं भी लगाते, और मैं ये अगर अपने गले में या सिर पे बांध लेती हूँ, क्योंकि हमारे siropa वो बोलते हैं कि सिर पे बांधना है, अगर आप सिर पे वो बांधते हो तो आपकी जो एनर्जी जनरेट होती है वो एनर्जी जनरेट होती है जो आपको अच्छे कर्म करने में, अच्छे कार्य, अच्छे थॉट्स, ये सारी चीजें रिप्रेजेंट करती हैं, और वो वैसे ही आपकी बॉडी में सारी चीजें मैनिफेस्ट होनी शुरू हो जाती है। क्योंकि मुझे जो, जो ये मेरी बॉडी में वैसे ही रिप्रेजेंट होना शुरू हो जाता है जैसे मेरा ऑरा होता है। अगर मेरे ऑरा में ये सारी चीजें आ रही हैं तो वो मेरे को वैसा ही शुद्ध बनाने बनाने लगती हैं। तो ये यहाँ पे ये आप ऐसी लैंग्वेज। और मैं मैं इसमें जाऊं तो मैं आपको साइंस में बता सकती हूँ कि सूर्य जब चढ़ता है तो होराइजन पे वो ऐसे ही वो लाइट को रिफ्लेक्ट करता है, तो आपको ये कलर निकलता, कलर आपको ये दिखाई देता है सूरज का। जैसे ही वो छिपता है again that is on horizon, फिर आपको वही कलर उसका दिखता है। तो ये इतना सिंबॉलिक है हमारी सोच के लिए, हमारे जो है कि हर चीज ऊपर जाती है नीचे आती है, तो हमें डेली बेसिस पे ये सारी गाइडेंस दी गई है कि आपको किसी चीज का अपमान करने की जरूरत नहीं है। तो इतनी अच्छी <laughs> इस इतनी अच्छी सोच, इतनी अच्छी मतलब कलर्स में ही हमें सारी अ, समझ मुझे लगता है कि दी गई है। जहाँ पे इवन के डिजीजेस में अगर मैं डिजीजेस की बात करती हूँ तो पेशेंट्स को हम यही चीजें देते हैं कि आपको ट्रीट करनी है, मेरी बॉडी में एनर्जी नहीं है, मेरी बॉडी में सूर्य, जिन लोगों की बॉडी में हीट नहीं होती, डाइजेशन प्रॉपर नहीं होती, हम बोलते हैं कि नाभि पे आप केसर लगाइए, माथे पे केसर लगाइए, माथे पे लोग केसर, अब तिलक का इतना बड़ा प्रयोग है। ये मेरी बहुत सारी मेडिसिन हैं जो मैं यहाँ थर्ड आई चक्रा पे लगवाती हूँ, क्योंकि जितनी भी आपकी मेंटली जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है वो सारी मेरी पीनियल ग्लैंड से आती हैं, और यहीं पे हम केसर और उसका तिलक लगाते हैं तो इट्स सो वंडरफुल. ये कलर इतना अच्छा है और हर चीज को इतना अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट करता है। तो मैं अ, ये जो मेरा इलेबोरेट करने का इसका यही मतलब है कि कोई भी चीज हमारे सनातन धर्म में कोई भी चीज बिना लॉजिक के नहीं है, बिना साइंटिफिक एविडेंस के नहीं है। सो आपको बोलते हुए थोड़ा सा केयरफुल होना चाहिए। आप इतने लोगों के जो सेंटिमेंट्स हैं आप उसको ऐसे हर्ट नहीं कर सकते। Thank you so much.